फ्रेंड्स मेरे एक subscriber है और आपने comment box में पूछा कि take into account क्या है या take into consideration क्या है यानि take into account और take into consideration कर कैसे यूज करें तो आइए फ्रेंड्स इस concept को समझें बहुत आसान concept है उम्मीद करता हूँ कि आपको पूरी बार समझ में आएगी फ्रेंड्स अगर आपके पास भी कोई question है तो आप comment box में type करें मैं आपके question पर वीडियो जरूर बनाऊंगा फ्रेंड्स take into account या take into consideration का यूज हम तब करते हैं जब हमको कहना हो कि किसी इनसान को या किसी चीज को नजर में रख कर कोई काम करो तो फ्रेंड्स इस बात को आप इंग्लिस में ऐसे कहेंगे taking obesity into account you should eat anything या फिर आप ये भी कह सकते हैं taking obesity into consideration you should eat anything यानि अपने मोटापे को नजर में रख कर अपने मोटापे को ध्यान में रख कर तुम्हें कोई चीज खाने चाहिए फ्रेंड्स ये सेंटेंज तो हमें अक्सर अपने लाइफ में कहना होता है जब हम अपने भीवी के साथ मॉल में होते हैं taking money into consideration you should do shopping फ्रेंड्स अगर आपको कहना हो कोई भी बीजनेस कानून को नजर में रख कर करो यानि कोई भी बीजनेस कानून को ध्यान में रख कर करो तो आप कहेंगे यानि कानून को ध्यान में रखकर आपको कोई बिजनेश के शुरुआत करने चाहिए Friends, अगर कहना हो गरामर को नजर में रखकर मैं इंगलिस पढ़ाता हूँ तो मैं कहूंगा Taking grammar into consideration या Taking grammar into account I teach English Friends, अगर मुझे कहना हो कि वो अपने भविस्तों को ध्यान में रखकर पढ़ाई करती है तो Friends, इसे इंगलिस में ऐसे कहेंगे Taking her future into consideration या Taking her future into account She does learning या see a studies Friends, कई बार ऐसा होता है कि एक्जाम के दिनों में हम कुछ ज़्यादा ही पढ़ने लगते हैं तो अकसर Parents कहते हैं कि अपनी सिहत को ध्यान में रखकर पढ़ाई करो तो Friends, अगर आपको कहना हो कि अपनी सिहत को ध्यान में रखकर पढ़ाई करो तो आप कहेंगे Taking your health into account You should do learning या Taking your health into consideration You should do learning यानि अपने health को ध्यान में रखकर दुम्हें पढ़ाई करनी चाहिए तो उमीद करता हूँ Friends कि आपको यह बास शांदार तरीके से समझ में आई कि Take into account means या Take into consideration means To pay attention to someone or something यानि जब कभी आपको कहना हो कि कि किसी चीज को ध्यान में रखकर या किसी इनसान को नजर में रखकर तो आप Take into account का यूज करेंगे Friends वाकई अगर आपको यह बास शांदा समझ में आया तो फिर आप मेरे एक पोर्सन का आंसर दें अगर लिखा हो Taking my hard work into account You should write anything in comment box तो Friends क्या बता सकते हैं कि sentence का क्या मेनू हुआ आंसर जरूर दीजेगा मैं आपके आंसर का वेट करता हूँ फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में तब तक के लिए Bye